बश्चों आज हम क्लास 10 के अर्षास विशे के पर्थम पार विकास के बारे में पढ़ेंगे विकास विकास से इस पार को पढ़ाने से हम या पढ़ने से हम सब पर्थम विभिन व्यक्तियों के विकास के मैंने क्या है वो सिखेंगे इसके साथ सब विकास से क्या ततपर है ये समझेंगे और विभिन व्यक्तियों के लिए विकास के लच्च आखांच्छाएं क्या होंगी वो सिखेंगे साथ साथ हम दो या अनेक राजियों एवन दो या अनेक देशों के वीच विकास के तुनात्म का ध्यन करेंगे करेंगे विकास पाठ पढाने का देश तरपर्थम छात्रों को विकास के समझ दिख्षित करना एवन विकास के विभिन आरामवन एवन पहलनूं के बारे में जानकारी देना है तो विकास विकास क्या है विकास एक निरंतर चल्ले वारे परकिया यह कभी रुपती नहीं है विकास पाठ पगती पगती करते आगे पढ़ना या माने विन बहतरी का होना तो हम देखते विकास करने के लिए देखती अनिप्रा के काइन करते हैं विकास करते हैं माने जीवन एवन समाज इंदेश के आप्टिवस्था में साकारात्मक बदलाव से जिससे ब्यक्ती के जीवन में गुनात्मक परिवर्तन होगा परिखते हैं कि विध्रिंद बैक्तियों के लिए विकास के लच ध्रिंद ध्रिंद होते हैं परिखते हैं जैसे एक भूमी ही ग्रामी परिखते हैं एक भूमी ही ग्रामी परिखते हैं क्या है उसे रोजगा मिलना, निमीत रोजगा का मिलना, उसकी महुष्णी का उचित मुल में मिलना, साथी साथ उसके बच्चों के विए उसके गाउं में सिच्छा की बैता ब्याउस्ताव। साथी साथ उसको अपने समाज में समाज के साथ जिने का अवसर मिलेगे। तथा वो भी अपने गाउं में मुख्या बन सके। आगे देखते हैं पंजाब के सम्रिद के साम। पंजाब के सम्रिद किसां के लिए विकास का लक्ष क्या हुआ। पंजाब के सम्रिद किसां का लक्ष हुआ। कि उसके अनाष्टा निम्तम समर्थन मिले। साथी साथ उसे कम मैदूरी पर बहतर काई करने वाले मैदूर मिले। जिससे उसकी आय में प्लिधी हुआ। जिससे कि वे अपने बच्चों को विजेशों के सिछा दिला सके। अग्र भृब्र हляется का अग्रसा झाली को निता है हुआ। क हए़ जिससे कि वेन आड्रसा मरी आयete की सिछाने की वे दोने को वी आप जिससे की से सुगowego, हार्ट जिससे कि वे वे पर दो को निससे का लंपिए। कि वर्षा प्राद हाई ग्रामीड किसान वैसा किसान जिसके खेटी वर्षा पर निभर वो किसान के प्रिखास का रच्छी क्या हो कि वो किसान चाहेजा कि प्रतेक वर्ष वर्षा उचित मातरा में अच्छी हो जिससे उसके फसर का उत्पादर अधीक से अधीक हो आगे देखते हैं सहरी बर्षगा लिभग सहरी बर्षगा लिभग सहरी बर्षगा लिभग के लिभगास का लच्छ रोजगार साथी साथ उसे निमित रोजगार मिले और अधीक से अधीक वो आयप्राप कर सकें और भासा का लिभगाँ झाल झाल एक सहरी अमीर का उसके विकास कलच क्या होना चाहिए सहरी अमीर की बेटे का विकास कलच होगा कि वो विदेशों में पढ़ाई कर सके वो जिस सहाब में रापता है उस सहरी एरपोर के सुधाव जिसे वो उसे विदेश आने जाने में सुधावाई आगे देखते हैं सहरी अमीर परिवार की रड़की का विकास कलच क्या होगा समक्ताम वो लड़की चाहिए कि उसे भी अपने भाई की तरह आजादी में वो अपने कैसे स्वेलेस है साथी साथ वो चाहिए कि वो अपने भाई की तरह वो भी की देशों में पढ़ाई कर सके आगे तरह आगे तेखते हैं नगा आगे तरह आगे तेखते हैं तो उसके जो दिकास की का त्चा अचाए नामों होगी, नदेदानती के जो दिकास का त्चाए नग तो विगन कई लिगान, तो उसके जो सब्चाए नामों की रहने का विवस्थाव, तो इस पतार हम देखते हैं कि भिंद भिंद प्यक्ट्टियों के लिए विकास का लच भिंद है सबी के लिए विकास का लच अलग-अलग है आगा प्यक्ते, कि इस का लचघसे हैं dan हो प्यूसे कि इस एक लिए कनदेखिए कि भी की प्यक्ते है हिए ःनले को हएु़से हैं कि दिए कम देखते हैं विए विवें तेक्ते के लच अलग्लंद है तो लेकिन कि हमें यह भी समझना हुगा कि किसी बैक्ति के लिए बिकास का लच किसी तूसरी बैक्ति के लिए वो भीकास का लच है नहीं हो सकता है उसके लिए विकास नहीं हो सकता है जैसे अधार के लिए देखते हैं कि सहरे सम्रित्यक्वार की लड़की जदी चाहती है कि वो अपने भाई की तरब से आजादी मिले वो भी देखते हैं तो हो सकता है उसके भाई को उससे तकलीफ हो आगे देखते हैं कि एक बैपाई मालिक चाहेगा कि उसके लिए बड़े बड़े बाद बनाये जाए जिससे कि उसे बिज़ी सस्वे मिलता रहे लेकिन नंगजा घाटी का एक आधिवासी चाहेगा कि उस बड़े बड़े बाद बना जाए क्योंकि बड़े बाद बाद मनने से हो सकता है कि जमीन जलमगल फजाएगा जिससे नमस्थ होना पड़े तो इस प्रक्ताक लोगते हैं कि जहां एक वैक्ति के लिए विकास का लुच है विक्यास का रहा नहीं हो सकता है उसके नहीं जाए पिनासाई भी दो सेटाई बच्चों देखते हैं कि लोगों के लिए विकास के लिए कई आई मिने चीवी होते हैं जैसे लोग पनुप उसे चाहते हैं कि उसे नीमीत रोजगाय होगे उसकी मज़िली का अधिक से दिक बेतर मिले कि उसके अनाज का अधिक समर्थन दोले प्रांच होगे तो इस कंडार देखते हैं कि अधिकतर बेक्ति का लच्च अपनी आई में ब्रिदी करना आपके आई में ब्रिदी करना आपके आई में ब्रिदी करना आपके पर्म के लच्च जिसे है कि वो अपने भौतिक आवशक्ताओं की पूर्ति कर सकते लेकिन आई में ब्रिदी के अत्रिक मानव के लिए हम चीजें भी माद्वन होते हैं जैसे स्वतंत्रता उसके परिवार की सुरद्शाद बेंदर वातावराद बेंदर स्वाइप सुभायें उसके साथ उचित बैवार समाज में समामता हर व्यक्ति चाहता है कि समाज उसके साथ उचित बैवार है जैसे आप देखोगे कि अधिर आपके सापा भी आपके साथ उचित बैवार नहीं करता है तो आपको तकलिफ हो तो आयम बिंदी के अत्रिक ब्यक्ति को यह चिज़ेगी बहुत मानवल होती है कभी कभी तो आय से ज़्यादा अन चिज़े मानवल होती है बाद है इस परकार देखते हैं कि भी भिन खर्थियों के लिए विकास के लच्छ भिन भिन होते हैं तो किसी रायत या देश के लिए भी ब्यक्तियों के विकास के लच्छ भिन भिन होंगी किसी ब्यक्ति के लिए किसी देश के विकास के लच्छ अलग हो सकता है किसी अन ब्यक्ति के लिए किसी देश के विकास के लच्छ कुछ और हो सकता है तो हम आगे देखेंगे कि किसी राइट या देश का दिकास का लेच्छा क्या हो? राष्टे दिकास मतलग राष्टे दिकास मतलग जैसे हम अपने विद्याया में देखते हैं कि प्रतेश बच्छा अलग-अलग होते हैं कोई पढ़ने में अधीत कुसल होते हैं कोई खेंडने में अधीत कुसल होते हैं किसी की रूची विद्धाले के साथ सखाई में अधिक होती है कोई बच्चा पढ़ने में बहुत अब्जोर होता है जदी उन सभी बच्चों का समध रुप से मुल्यादन करें तो उसके लिए किंद्र लच्छों को लें तो हम देखतें कि उनके लिए सबसे महत्तु क्या है हम किस चीज का वजी करें जैसे अस्पोर्स टीम बना रहे हैं या पिकनिक में जाने के विए टीम बना रहे हैं या विद्धाले के बाप सेंशत के लिए बच्चों का चेहन करें हैं तो उस अधार पर हम उसका वगी करते हैं उसके सबसे महत्पूर्ण करते हैं उसी पतार राष्टिय विकास के लिए विविल बेक्तियों के लिए लच अलग अलग हो सकते हैं लेकिन सबसे महत्पूर्ण जो होती है वो होती है राष्टिय आये राष्टिय आये राष्टिय आये राष्टिय क्या है तो किसी दिए से के सर्धी विवासियों जो आये प्राप की जाती है या आई की जाती है उसे राष्टिय आये लेकिन यदि हम किसी देश के विकास है उसके राष्टिय आये माते हैं तो उसमें टटनाई होती है कि अधिया कि अधिया कि अलग अलग देशों कि जन संग्या अलग अलग होती है किसी देश की देश की तो तो उसके राष्टे आए से जो देश का विकास को मापते हैं वगी करन करते हैं तो वो उजित नहीं होता है तो इसके लिए हम और सब्सक्राइड रेकर किसी देश के और सब्सक्राइड किसी देश का और सब्सक्राइड क्या है उस देश के निवासियों द्वाला जो आए और जित की जाती है उसे उस देश की पुर्जन संख्या से भाब देने पर हमें उसक उस देश की उसक आए प्राब होती है इसको आप सेखते हैं कि और सब्सक्राइब किसी पुला आए बटा आए देश की पुल्जन संख्या हम और सब्सक्राइब करते हैं और सब्सक्राइब करते हैं तो पर्ति बेक्टि आये के दौर हमें किसी देश के विकास का वर्गी दरन कर सकते हैं सब्सक्राइब करते हैं विसुपे विसुपे विसुपेज़ अंतराश्टिय संस्था इसकी अस्था इसकी अस्था ना वासी नटली डिसी में वस्थिज़ जो यूएस अंतरा अमेर्का अश्था तो विसुपेज़ विकास रिकोस्ट जो जारी किया गया यह वर्गी तरन किया जाता है देशक्राइब किकास का उसका मुझा अधार जो है पर्ति बेक्ति आया अधा और सब आधा पर्ति बेक्ति आया है विस बेक्त वाराज दोजार सोला के अधार यह जी किसी देशक्राइब पर्ति बेक्ति आया बारा हजार दो सो चातिस युएस डॉडर पर्ति वर्ष है तो उस देशको संत्री जेश्माना जाता है जिद्वेश्टि पर्ति बेक्ति वासिखाए. पारा चाहाँ 236 युएस डॉलर है उस देश को 22 वरा सम्रीद देश माने कि आगे वैसा देश जिसका पर्तिव्यक्ति वार्शिक आया एक हजार पांच युएस डॉलर या उससे कम है वैसे देशों को निम आयवाले देशों में रखा जाँ आया भाँ झाल वैसे दूशंप पर कि अजल को ऑिग तर का चक्वाल चुएस देश्थ झाल झाल जिसकी पती बेक्ती वाक्सिक आए एक हजार पांच यूएस दोलर से अधी एवां बाराई जार दोसो चाटीस यूएस दोलर से कम है यूएसे देशा को मज आए वाले देशा की से अनिमें रखाते हैं इसमें के त्वाराई इसमें आप देखते हैं तो पिस्व बैंक में पिस्व के सभी देश्व को वर्गी करण करने में पर्थी पेक्ती आए तो मुझें से अधात बनाया और देश्यों को तीर भाग में बाटर पहला संवित देश दुसा निम आए रखेस और दुसा में आए वाले देश उसके पटी पेक्ती आएके आधात पर तो हम अब भारत की बाद करते हैं तो भारत इस तीन सेनियों में किसमें तो वर्स 2016 में भारत की पत्ती बेक्टी वालसिक आए अठासो चालिश वेस डॉलार थी वर्स ये मांगडे वर्स 2016 की तो वी सदाब पर भारत की स्ट्रेणिंग आया है भारत मज्य आए वाले देश की स्ट्रेणिंग आया है तो इस बत्रा बच्वों देखते हैं कि पिस बेक्टी ने पर्ति ब्यक्ति आयक आधार बनागर देशों को विकास का वगी करन किया बच्वों देखते हैं कि पिस बेक्ट द्वारा पर्ति ब्यक्ति आयक आधार कर देशमा वगी करन तीन वागों में किया गया तीन सेने में बाता गया है लेकिन क्या पर्ति ब्यक्ति आयके पिकास का एक सुचक है या उसको पूर्ण हम मान सकते हैं कि किसी देश के पिकास के लिए अन्च चीज़ें ही महत्वूर्ण होती है सिर्फ पर्ति ब्यक्ति आयकों से जदि हम उद्यस कर भी कास कमाते हैं तो यह पर्याब नहीं होता है इसके लिए हम एक उदादम से समय सकते हैं हम दो देश को तुलना करते हैं वर्ति करते हैं झाल झाल माल लेते हैं कि दो देश ए और बी हैं दोनों देश में पांच निवासी हैं एक, दो, ती, जा, पांच पहले देश पे देश एक पर्थण निवासी का आए दसजाद पांच निवासी हैं दूसरे का नुँआद पांच निवासी हैं इसरे का दसजाद पांच निवासी हैं चोथे का दसजाद पांच निवासी हैं और पांच निवासी का नुँआद पांच निवासी हैं दूसरे का पांच निवासी हैं पांच निवासी हैं तीसरे का निवासी हैं अगलोगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग यादि प्रेज एक सब्रेट्टियों का और सध्यार या पर्फी गट्रेटिया नी काहूं के तो वह कितना आए कुल आए जो उसकी टनसंख्या से भाग दे भी कूल आइक तत्य होगी है कि तो हम देखते हैं कि दिस एक ही पांचो निवास्थे के कूल आया है 50,000 दोर होगी हो पचाश अरुष की तर्स नहीं है, पांच थे भाग दखते हैं तो दस जाहाँ है और समय देश दीम है पांचो भिक्री की पूला आवासी के आप पचास जब देश इसे इसकी पूल देशन के आप पाई से भार करते हैं तो इसकी वासी को वासी को सता है दस जब प्याता है तो इसकी प्याता देखते हैं कि देशियों भी दोनों का उसर आए या परती वैक्ति आए दस जब दिया है तो वह वैक्ति किस देश में रहना पसंद करेंगा जदी इसी वैक्ति को देश भी का पाश्वा वैक्ति के रूप में रहने दिया जाया तो वह निसी दूप से देश भी में रहना पसंद करेंगा लेकिन यदि लॉटने कर उठें उसकी संख्या उठें किस दूप की दरूप में रहेगा तो निश्चित रूप से सभी परती देश ए में रहना पसंद करेंगा क्योंकि देश एक लोगों का आयका अंतर कम है लेकि देश भी में लोगों का आयका अंतर बहुत ही जादा है एक बैक्ती और ताली सेजा रुप्य कम हता है वार्षी का आयवदी है तो दूसरा बैक्ती का मादर 25 रुप्य है तो इस परकार हम करते हैं कि परती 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 आई से किसी देश के विकास के बारे में सही समझ दिक्सिंग नहीं है इसके लिए हमें अन पहलू पहली चर्चा करनी होती है किसी देश के विकास के लिए अन चीजेंगी मात्बूर होती है जैसे किसी बैक्ती को आए के अत्रिक्त क्या से जदी किसी पैक्ती के जेग में पैसे होंगे अधिक आयोस्ती है अधिक पैसे उसके पास है तो वो भौती कोस्ट में खरीद सकता है आराम की चीजें टीवी फ्रीज मोबाइल हरी सकता है लेकिन वो संक्रामती मारियों से लगने के लिए पीका नहीं बना सकता है वो बैक्ती पर्यावरान को अकेले स्वच नहीं मना सकता है वो बैक्ती अकेले उस समाज में सुरचित नहीं रह सकता है उसके लिए उसे अन के सहयों की आस्था हो या अन चीजे उसके लिए आया केत्री आवेसक है जैसे उचित पयावरान सिच्छा के अच्छी वेवस्था अच्छा वातावरान अच्छे सुरच्छा शुतम्स्था आधि तो इस पर आज बच्छों हम लोगों ने बैक्ति के विकास के बारे जाना सुकत है विकास क्या होता है उसके क्या माइन है दूसरा विभिन बैक्तियों के विकास के भिंड भिंड लच होते हैं यह जाना इसके साथ से साथ हम लोगों ने राष्ट्य विकास की बारे में कि किसी देश का विकास तो कैसे माबा जाता है दूना कैसे किया जाता है और राष्ट्य विकास के लिए क्या माना जाता है तो विस्व्द के मारा घोरा राष्ट्य बिगास के लिए और सम्या और नीम्तक समथें दुणको अखना यह було लेकिन इसम मैं की रिव्य 맞아 जिसे आगे ठीक करने का प्रयास किया गया आगे हम लोग अगले सतर में हम इसके बारे में जानेंगे बच्चों अब आज पर पाक से संब्गे कुछ प्रश्ण मैं आप लोगों से पुछना चाहूंगा जिसका उत्तर आप ढोड़ने का प्रयास करें आप से लिखने का प्रयास करें जैसे पहला प्रस्ट है कि एक ग्रामी विद्यार्थी के लिए विकास का लक्षे क्या हो जाए दूसरा एक डॉक्टर के लिए विकास का लक्षे क्या हो तीसरा प्रस्ट विशु बेन की अस्थापना कम हुए अगला प्रस्ट है कि विशु बेन द्वारा राष्टिय के विकास किसी देश के विकास के लिए क्या आधा माना गया है और सबसे अंति प्रस्ट बच्चों आपके लिए हैं कि हमारे लिए विकास का क्या तातपन है आज बच्चों आज के सत्र में बस इतना ही अगले सत्र में हम लोग इससे आगे कि शुरूआ करेंगे ज़ने झाल को आज स्बसे आए आजिए रातपन है इतना है आज कि शुरूआ में है जाचिकास झाल झाल